देश में अब तक कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या सैंतीस हजार के पार पहुंच गई है। वहीं बारह सौ से ज्यादा लोग कोरोना के चलते अपनी जान गंवा चुके हैं। पहले सरकार ने चौदह अप्रैल तक lockdown लगाया था, लेकिन बाद में इसे बढ़ाकर तीन मई कर दिया गया। लेकिन मौजूदा हालातों को देखते हुए lockdown की सीमा बढ़ाकर सत्रह मई कर दी गई है। अलग अलग क्षेत्रों में कोरोना के अलग अलग केस देखे जा रहे हैं। इसी को देखते हुए सरकार ने तीन कैटेगरी तैयार की है। इस कैटेगरी के तहत जिलों को तीन अलग अलग हिस्सों में बांटा गया है, Green zone, orange zone और red zone. सभी जोन में lockdown में दी जाने वाली छूट को अलग अलग तरीके से दिया गया है। हम बात करते हैं Green zone की। Green zone के अंदर वो मामले या जिले आते हैं जहां पर अब तक कोरोना पॉजिटिव मरीज के केस सामने नहीं आए हैं। अब Green zone में क्या क्या छूट दी गई है और क्या नहीं, ये भी हम आपको बता देते हैं। Green zone के अंदर आने वाले सभी जिलों में ट्रेन सेवा, हवाई सेवा और मेट्रो रेल सेवा तीनों ही बंद रहेंगी। स्टेट के अंदर रोड पर चलने वाले वाहनों पर भी प्रतिबंध रहेगा। एजुकेशनल इंस्टीट्यूट पूर्ण रूप से बंद रहेंगे। होटल, सिनेमा हॉल, मॉल्स को खोलने नहीं दिया जाएगा। वहीं धार्मिक स्थल और पब्लिक इवेंट पर रोक लगी रहेगी। सैलून और स्पा जैसी चीज़ें खोलने की अनुमति दी गई है, लेकिन नियमों के साथ। पैंसठ साल से ज़्यादा उम्र के बुजुर्ग, प्रेग्नेंट महिलाएं और बच्चों को बाहर निकलने की अनुमति नहीं दी जाएगी। नागरिकों की सुविधाओं के लिए मेडिकल क्लिनिक और ओ पी डी खुली रहेंगे। ऑटो और टैक्सी में एक व्यक्ति को बैठाने की अनुमति दी जाएगी। फोर व्हीलर में ड्राइवर सहित दो लोगों को बैठने की अनुमति दी जाएगी। टू व्हीलर में दो लोग ही जा सकते हैं। वहीं परिवहन वाहनों को पचास प्रतिशत सवारी लेकर जाने की अनुमति Green zone में दी गई है। इंडस्ट्रियां जो ज़रूरी चीज़ों का उत्पादन करती है, उन्हें सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों को ध्यान में रखकर खोलने की अनुमति दी गई है। वहीं urban industries, urban single non essential shop, e commerce website जो ज़रूरी सामान पहुंचाती हैं, साथ ही एग्रीकल्चर एक्टिविटी से जुड़ी संस्थाएं, बैंक और फाइनेंशियल एक्टिविटी से जुड़ी संस्थाएं, कुरियर और पोस्टल ऑफिस और ज़रूरत संबंधी चीज़ों को खोलने की इजाज़त Green zone के तहत दी गई है। गृह मंत्रालय द्वारा जारी की गई एडवाइजरी में lockdown सत्रह मई तक बढ़ाए जाने के साथ ही ज़रूरी नियम भी लागू किए गए हैं। इन नियमों के तहत दी जाने वाली छूट का पालन नियमों के दायरे में रहकर करना होगा। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.